तो जय हिंद बच्चों, आपके पास आज इकोनॉमिक्स लेक्चर में मैं आपका NCERT जो है उसकी सीरीज़ करा रहा हूँ। पहली सीरीज़ का जो लेक्चर है आप देख सकते हो, जीडीपी जीएनपी के बेसिक्स जो है आप प्लेलिस्ट पे देख सकते हो। आज हम करेंगे सेकंड चैप्टर, ठीक है, that is money and banking. तो आपके पास मैक्रो इकोनॉमिक्स जो है आपके पास बुक से मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, जो आपकी इलेवन ट्वेल्थ में चलती है मैक्रो इकोनॉमिक्स। और सबसे इंपॉर्टेंट बात बच्चों ये है कि आपके पास जो NCERT है ना वो बाइबल है ऑफ एग्जाम्स, ठीक है। तो आप आप जो है मैक्रो इकोनॉमिक्स को आप बोल सकते हो, जो बुक है इलेवन ट्वेल्थ की NCERT की, उससे मैं यही करा रहा हूँ ताकि आपका एग्जाम में क्वेश्चन फंस जाए। जितना मैंने एनालिसिस किया है मैं लिटरली बता रहा हूँ बच्चों, सच बता रहा हूँ, आपके एनालिसिस में जितने भी क्वेश्चंस आ रहे हैं रिलेटेड टू आपके पास मैक्रो इकोनॉमिक्स, वो आपके पास NCERT बेस्ड ही है और एज इट इज स्टेटमेंट उसने उठा के पूछी है कोई भी एग्जाम में। इवन E P A P F C का जो एग्जाम होगा, ठीक है, और या आपका ई ओ ए ओ का एग्जाम होगा, उसमें आपके पास ASSISTANT COMMANDANT का एग्जाम हुआ था, उसमें सी डी एस का भी रिसेंट हुआ है, उसमें सब में जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो that is just from NCERT। तो मैक्रो इकोनॉमिक्स की बुक से है, मेहनत करके मैं वीडियो बना रहा हूँ। प्लीज़ आप लोग जो है इस चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, अपने दोस्तों में शेयर करो। तो मैक्रो इकोनॉमिक्स स्टार्ट करते हैं, वीडियो पूरी देखना, पूरा टॉपिक समझ के जाना। आपका आज है जो वो है MONEY AND BANKING। आप बुक के हिसाब से थर्ड चैप्टर और वैसे एकेडमिक के हिसाब से सेकंड चैप्टर NCERT की किताब से है, मैक्रो इकोनॉमिक्स वाली किताब से। अच्छा एक बात और है, थर्ड चैप्टर सेकंड चैप्टर का क्या मतलब है, पहला चैप्टर जो है वो इंट्रोडक्टरी है, ठीक है, तो उसको मैं इग्नोर करके चल रहा हूँ, दैट्स वाई मैं सेकंड चैप्टर बोल रहा हूँ। तो देखो सबसे पहले आज हम बात करेंगे MONEY AND BANKING सिस्टम की। बैंकिंग का हालांकि एक अलग से वीडियो बनाऊंगा बाद में, एक बार ये पूरी आपके छः के छः या सात चैप्टर जो भी है मैक्रो इकोनॉमिक्स से फटाफट पूरे हो जाए, ठीक है। प्लेलिस्ट में चले जाना, वहाँ पे आपको इकोनॉमी के और टॉपिक भी मिलेंगे। बाकी फटाफट एमसीक्यू भी बनाने हैं। अब हम लोग जो है, क्योंकि हमारे पास APFC के लिए बहुत कम समय है, तो पूरे पेडल पे पैर रख के अच्छे से करेंगे। और लिटरली बता रहा हूँ क्वेश्चन यहीं से आ रहा है। चलो अब देखो, सबसे पहले प्यारे बच्चे, मनी क्या होता है? मनी एक वर्ड है ना, मनी, अपना सपना मनी मनी, है ना, बाप बड़ा ना भैया सबसे बड़ा रुपया, सब सुना है ना आपने। अभी मनी क्या चीज़ है? अब देखो पुराने ज़माने में क्या होता था, पुराने ज़माने में क्या होता था कि आपके पास एक व्यक्ति है, उसके घर में क्या हुआ, चावल हुआ यानी कि धान हुआ। दूसरा व्यक्ति है, उसके घर में गेहूं हुआ, मतलब ऑब्वियसली बात है सीजन चेंज है। या तीसरे व्यक्ति ने क्या करा, तीसरे वाले ने जो किया गया, तीसरे वाले ने कुछ काम करता है, वो कपड़े बनाता है। चौथा वाला क्या करता है, वो जूते बनाता है। पांचवा वाला क्या करता है, इस तरीके से कोई और काम करता है, ठीक है, नाई का काम करता है। तो पुराने ज़माने में क्या होता था, एक कमोडिटी या सर्विस के बदले दूसरी कमोडिटी या सर्विस एक्सचेंज हो जाती थी। तो उसे कहते हैं हम लोग बार्टर सिस्टम। क्या कहते हैं, बार्टर सिस्टम। तो ये आपके पास स्मॉल इकोनॉमी जब होती हैं तो क्या होता है, आपके पास बार्टर सिस्टम में क्या होता है, आपके जो स्मॉल इकोनॉमीज होती हैं, अदला बदला जिसे हम कहते हैं, तूने मुझे ये दिया मैंने तुझे वो दिया, ठीक है। तो आपके पास बार्टर सिस्टम यूज होता था, अदला बदली। अब ये जो अदला बदली का सिस्टम होता था, इसमें जो आपके पास ये जो इसकी जो एक ड्रॉबैक है वो क्या है कि आप ऑब्वियस ही बात है इसे आप बड़े ट्रांजैक्शन के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। दूसरा क्या है, कोई स्टैंडर्ड ही नहीं है, है ना। अब ऑब्वियस ही बात है, ज़रूरी थोड़ा है कि आपने गेहूं या चावल के बदले आपने दिया है तो उसका ये स्टैंडर्ड रेटिंग कैसे होगा। आप इस जगह पे मान लीजिए एक बोरी चावल के बदले आप दस लोगों के बाल कटवा रहे हो, तो भविष्य में मतलब किसी और जगह जाके भी आप देखेंगे, किसी और गांव में जाके देखेंगे, सॉरी भविष्य नहीं, दूसरी और जगह पे जाके देखेंगे तो वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे कुछ और रेट चल रहा होगा, तो कोई स्टैंडर्डाइज रेट नहीं है। दूसरा ये है कि बहुत छोटी इकोनॉमी के लिए, यानी कि एक परिवार, दो परिवार, दस परिवार के लिए ही लागू हो सकता है। तो पुराने ज़माने में जब बार्टर सिस्टम था, जब उसका आपका मॉडिफिकेशन हुआ, तो इस चीज़ पे डिसाइड किया गया कि कुछ स्टैंडर्डाइज सिस्टम करा जाए, कि एक फिक्स सिस्टम हो जाए हर चीज़ का, उस फिक्स सिस्टम में जो है हम लोग क्या कर दें, अपना कन्वर्ट कर दें। जैसे आपके पास दूध है वो लीटर में है, है ना, गेहूं है वो आपका किलोग्राम में है, चावल है वो किलोग्राम में है, मान लो फल है कोई वो दर्जन में है, केला। तो उसका एक फिक्स आइडेंटिटी के रूप में हम लोग कन्वर्ट कर सकें। तो जो स्लोली आपके पास जब इंसानी चेतना बढ़ी तो एक सिस्टम निकल के आया, उस सिस्टम का नाम था मनी, यानी कि आपके पास रुपया, मतलब रुपया तो इंडियन करेंसी है, जैसे कि आपके पास हम कहते हैं ना साधारण पैसा है, पैसा। तो आपके पास जो मनी है, इसे हम मुद्रा कहते हैं हिंदी में, ये वर्ड निकल के आया। शुरुआत में सोने चांदी के सिक्के निकले, है ना, फिर उसके बाद चीज़ें बदलती चली गई। बीच में ऐसे राजा भी आए मोहम्मद बिन तुगलक टाइप, जिसने आपके पास सिर्फ दिखाने के लिए आपके पास करेंसी निकाली, है ना, तो टोकन करेंसी हम लोग बोलते हैं। तो मनी क्या है आपके पास, एक मीडियम ऑफ एक्सचेंज बिटवीन कह सकते हो, आपके पास मैं सर्विस लेने वाला हूं और एक बंदा सर्विस देने वाला है, या मैं कोई सामान बेचने वाला हूं, दूसरा बंदा सामान लेने वाला है। तो मैंने ये पेन दिया, उसने मुझे कुछ पर्टिकुलर चीज़ दी, अब वो पर्टिकुलर चीज़ जो है वो मेरी जेब में आ गई, दैट इज़ मनी. वो मनी को मैं उस मनी से मैं कुछ और चीज़ भी खरीद सकता हूँ। क्या खरीद सकता हूँ मैं? एक टीवी खरीद सकता हूँ, लाइट खरीद सकता हूँ, कुछ भी खरीद सकता हूँ। तो money is what, money is NCERT based है, अच्छे समझते चलना, क्वेश्चन आपके डेफिनेटली पूछेगा, मैं आपको बता रहा हूँ कैसे पूछेगा, अभी आने वाली स्टेटमेंट्स है उसमें। वीडियो थोड़ी लंबी होगी, पूरी देखना। तो मनी क्या है, is commonly accepted medium of exchange. तो अब क्या है, मनी क्या है, कॉमनली एक्सेप्टेड है। अब ऐसा मनी का मतलब क्या है, कॉमनली एक्सेप्टेड, मतलब साधारण जन सब आपके पूरा एक मान लीजिए एक सिस्टम है ये, ये आपके यहाँ पे दस हज़ार लोग रह रहे हैं, तो ये दस हज़ार लोग जो है एक पर्टिकुलर चीज़ को किसके रूप में, मीडियम ऑफ एक्सचेंज के रूप में मान ले, मतलब आप लोग जो है अदला बदली के रूप में उस चीज़ को दो और सामान ले लो या सर्विस ले लो। मेरे बाल कटवाने हैं, उस पर्टिकुलर चीज़ को दिया और बाल कटवा लिए, तो वो ही आपके पास मुद्रा है, मनी है। तो मनी क्या है, कॉमनली एक्सेप्टेड है। समझ में आया? अब देखो तो आपके पास, अगर आपके पास मनी के बिना कोई चीज़ होती है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, बार्टर सिस्टम, जिसके बारे में मैंने आपको बताया। एनसीईआरटी के स्टेटमेंट्स हैं, इस वजह से समझते चलना, ये मैं आपको बता चुका हूँ। अब बात करते हैं अगली चीज़, फंक्शन ऑफ मनी की। मनी के काम क्या है, फंक्शन ऑफ मनी। जो आपके पास मनी है यानी कि मुद्रा है, उसके काम क्या है, उसके फंक्शन क्या है, उसके कार्य क्या है, समझते चलना, ठीक है। पहली चीज़ है आपके पास मीडियम ऑफ एक्सचेंज। तो आपको बताया मनी बाय डेफिनेशन भी क्या है, आपके कॉमनली एक्सेप्टेड, जो जनसाधारण रूप में मान ली गई है। अब मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैं कुछ लेके लेके गया है ना, और मैंने दुकान वाले को लिया, इसके बदले हमें जो है चार टाफी दे दो, और दुकान वाले ने हमारी कुटाई कर दी, that means it is not money because it is not commonly accepted. समझ में आया? या फॉर एग्जाम्पल मैंने किसी को कोई सामान दिया, फॉर एग्जाम्पल मेरे पास कोई अच्छी सी चीज़ है जो मेरे दोस्त को पसंद है, ठीक है, उम्म, जैसे मैं क्या बताऊं आपको, जैसे कोई घड़ी है, अब वो घड़ी है, बढ़िया सी घड़ी है, अब वो मेरे को बहुत पसंद है, पर मेरे दोस्त ने बोला मुझे भी पसंद है, ठीक है, तो मैंने उस दोस्त को बोला, दोस्त ने बोला कि इसके बदले मैं तुझे कुछ और देता हूँ, उसने मुझे बढ़िया सा अपना सूट दे दिया, पहनने वाला सूट है ना, कोट वाला, लड़का हूँ तो कोट वाला पहनूंगा, ऑब्वियस सी बात है, वो वाला सूट नहीं पहनूंगा, सलवार वाला, तो कोट दे दिया। क्या दे दिया? कोट। अब मैंने उसके बदले उसे घड़ी दे दी, वो एक्सेप्ट हो गया। पर ये थोड़ी ना है कि मैं उस घड़ी को किसी और को दूंगा तो वो व्यक्ति उसे मान लेगा, वो मना कर देगा, तो आपके पास वो मनी नहीं है। तो money is what, that is, ये क्या है, बार्टर हो गया। तो मनी क्या है, कॉमनली एक्सेप्टेड। मैं उस चीज़ को लेके पूरे शहर में नाचूं तो मुझे सामान या सर्विस मिल जाए, गुड्स सर्विस यानी कि कमोडिटी सर्विस वो मुझे मिल जाए, तो दैट इज मनी। तो मनी का पहला फंक्शन क्या है, पहला फंक्शन ये है, पहला काम क्या है, वो है आपके पास मीडियम एक्सचेंज। जो मनी है वो मीडियम एक्सचेंज का काम करती है। बार्टर सिस्टम जो है वो आपके पास एक्सट्रीमली डिफिकल्ट हो जाता है, जैसे कि मैंने बताया था इन द लार्ज इकोनॉमी, बड़ी इकोनॉमीज में, बड़े क्षेत्र में, बड़े लोगों के बीच में बार्टर सिस्टम जो है वो अपने आप में बहुत ही मुश्किल चीज़ है अपनाना। होपफुली बात समझ में आई होगी। सब एनसीईआरटी बेस्ड है, 100% फॉलो करना, क्वेश्चन यहीं से उठते हैं, मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ। वीडियो पड़ी रहेंगी, एग्जाम दे के आओगे ना, कोई भी एग्जाम दे के आ रहे हो, इन वीडियो पे आके देख लेना। उससे पहले मैं फिर बोलूँगा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो और वीडियो को क्या करो, शेयर करो, लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। अच्छा, दूसरी बात क्या है, दूसरा फंक्शन क्या है मनी का? पहला फंक्शन बताया मीडियम ऑफ एक्सचेंज है, जो कि बार्टर सिस्टम से दिक्कत है। तो हमने एक कॉमनली चीज़ मान लेते हैं, जैसे इंडिया में क्या है, मनी के रूप में रुपया है, ठीक है, जापान में क्या है, येन है, चाइना में क्या है, रेनबी या युआन है, ऐसे यूएस डॉलर है, ब्रिटेन का आपके पास पाउंड है, पाउंड स्टर्लिंग। यूरोपियन यूनियन के ज़्यादातर देशों ने यूरो को माना हुआ है। तो वो उस सिस्टम में, उस कंट्री के सिस्टम में या उस समूह में, उस ग्रुप ऑफ कंट्रीज के सिस्टम में कॉमनली एक्सेप्टेड क्या हो गया, आपका मनी हो गया।
मेरी बात आप समझ पा रहे हो? फॉर एग्जाम्पल आपको इंडिया में अगर करना है तो आपका मनी डोमेस्टिक मार्केट में आप मनी के रूप में रुपया को यूज कर सकते हो, तो दैट इज कॉमनली एक्सेप्टेड। आप अगर क्या करके जाओ, पाकिस्तानी रुपी लेके जाओगे तो दुकान वाला आपको सामान नहीं देगा, तो दैट इज नॉट मनी। मेरी बात समझ पा रहे हो? तो now money also acts as a, दूसरा काम क्या है, money also acts as a convenient unit of account. समझ में आया? तो कन्वीनियंट अकाउंट की यूनिट है, यूनिट का मतलब इकाई। उदाहरण के तौर पे मेरे प्यारे प्यारे छात्रों, उदाहरण के तौर पे साठ, ओहो काला वाला, साठ रुपये का एक दर्जन, ठीक है, बनाना। केला क्या रेट दिया भैया? साठ रुपया दर्जन। कितना रुपया? साठ रुपया दर्जन। पचास रुपये का एक केजी ऑरेंज, ठीक है, यहाँ केजी हो रहा है। सत्तर रुपये का एक लीटर, अब देखो ये लीटर हो रहा है मिल्क। अब तो पानी भी बिकता है भाई, पानी भी लिखते हैं ना, बीस रुपया का एक लीटर पानी, वाटर, बिस्लेरी नहीं, किसी का प्रचार नहीं करना, एक्वाफिना है ना, कुछ भी जो भी पानी है। अब देखो ये क्या हो गया कि सब कोई डजन का है, मतलब दर्जन है ना, कोई किलो का है, कोई लीटर का है, कोई लीटर का है, परंतु सबको आपने एक कॉमन यूनिट में तोड़ दिया, दैट इज रुपया और दैट इज मनी। यही चीज़ यूएस में चले जाओगे, एक डॉलर डेढ़ डॉलर जो भी हो रहा होगा रेट होगा। तो अर्थात कहने का मतलब है उस सिस्टम के लिए वो करेंसी हो गया, वो हो गया मनी। हमारे सिस्टम के लिए मनी क्या हो गया आपके पास, रुपया। तो आपके पास क्या है, एक कॉमन क्या है, कन्वीनियंट यूनिट ऑफ अकाउंट हो गई। अब आप किसी भी जगह जाके इसको अकाउंट के यूनिट के रूप में प्यारे दोस्तों इस्तेमाल कर सकते हो। पहला क्या था, ट्रांजैक्शन करना कमोडिटी का, है ना, आपस में क्या करना, कोई चीज़ खरीद फरोख्त करने में काम आ रहा है, है ना। दूसरा किसमें काम आ रहा है आपके पास, कन्वीनियंट यूनिट ऑफ अकाउंट। तीसरी बात अब देखो बताते हैं, अगली बात बताता हूँ, दो चीज़ बताई। अगली बात जो होती है मनी की, वो होती है डिमांड। मनी की डिमांड, मनी की मांग, मुद्रा की मांग कैसे होती है, क्या होती है, इस बारे में पढ़ते हैं। बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड है, वर्ड टू वर्ड समझते चलो। फिर बोल रहा हूं सब्सक्राइब कर लेना।
अब देखो आपके पास मनी का एक मोटिव होता है डिमांड में, वो है ट्रांजैक्टिव मोटिव। कौन सा मोटिव होता है? ट्रांजैक्टिव। ट्रांजैक्टिव मतलब ट्रांजैक्शन से निकल के आया है, यही इसका प्रिंसिपल मोटिव होता है। क्या प्रिंसिपल मतलब मुख्य उद्देश्य होता है। मुख्य उद्देश्य क्या होता है? होल्डिंग मनी, मनी को होल्ड करने का। मेरे जेब में अगर सौ रुपया का नोट है, क्यों चाहिए मुझे हार्ड करेंसी, हार्ड मनी क्यों चाहिए? या वो मेरे पेटीएम वॉलेट में भी हो तो वो मनी है, ठीक है, डिजिटल फॉर्म में आ गई वो भी मनी है, अगर वो यूनिवर्सली एक्सेप्ट हो जाए, कॉमनली एक्सेप्टेड हो जाए गुड्स एंड सर्विसेज लेने के लिए, अगर मैं उसके बदले सेवा ले पा रहा हूँ और अपने बाल कटवा पा रहा हूँ, बढ़िया मुंह पे मालिश करवा पा रहा हूँ, तो दैट इज येस, है ना। उसे बढ़िया जूता चप्पल कपड़ा एसी सब खरीद पा रहा हूँ, तो that means yes it is money. तो now come to the point, the transaction motive सबसे इंपॉर्टेंट मोटिव, जब the main motive of holding the currency या मनी, आप मुद्रा को रखने का जो मुख्य पर्पज है, जो मुख्य उद्देश्य है, वो है आपका कैरी आउट ट्रांजैक्शंस। कहते हैं ना ट्रांजैक्शन हुआ, एटीएम में जाते होंगे बोलते हैं ट्रांजैक्शन फेल्ड। तो ट्रांजैक्शन करना, आपने किसी चीज का सर्विस, देखो ट्रांजैक्शन कैसे हुआ, मैंने कोई चीज दिया, पैसा कहाँ गया भाई, जेब में खाली है हम तो बताओ, ऐसे पजामा पैंट पहन के खड़े हैं लोअर, तो कैसे करें, चलो छोड़ो कहाँ से ढूंढेंगे पैसा। तो मान लो हमने सौ रुपये का नोट दिया, I have given someone hundred rupees. अब वो सौ रुपये दिया, उसके बदले मुझे उसने सामान दे दिया, ये पेन दे दिया, तो दैट मीन्स ट्रांजैक्शन हो गई मेरे और उस पर्टिकुलर दुकान वाले के बीच में ट्रांजैक्शन हो गई। अब उसने क्या करा, वो पेन अस्सी रुपये का था, बीस रुपये मुझे दिया, मैं दुकान में गया, मैंने भैया दो चाय बना दो, चाय बनाई, तो दैट मीन्स उसने मुझे चाय दे दी, मैंने चाय पी ली, उसके बदले मैंने उसे बीस रुपये दे दिए, फैन भी खाया। तो अब वो क्या हो गया, ये पूरी प्रोसेस क्या हो गई, ट्रांजैक्शन हो गई। तो जो मुख्य उद्देश्य है ना करेंसी होल्ड करने, मनी होल्ड करने का, वो है आपके पास ट्रांजैक्शन करना। तो आपके पास the number of times a unit of money changes hands during unit period is called as the velocity of circulation of money. तो आपके पास एक वर्ड निकल के आता है इसी ट्रांजैक्शन से, उसे हम कहते हैं वेलोसिटी। क्या कहते हैं? वेलोसिटी। ये फिजिक्स वाले वेलोसिटी गति से ही प्रेरित है। भौतिकी में, फिजिक्स में आप लोग देखते होंगे स्पीड और डिस्टेंस वाले फॉर्मूले में वेलोसिटी होती है डिस्प्लेसमेंट बटा समय, टाइम, दूरी बटा समय कहते हो ना आप लोग, वैसे ही यहां पर होता है। आपके पास एक पर्टिकुलर पीरियड में, जैसे फॉर एग्जांपल एक महीने में, ठीक है, एक यूनिट ऑफ मनी, एक यूनिट ऑफ मनी मान लो सौ रुपया, सौ रुपये का नोट है, मेरा वाला सौ रुपये का नोट जो है वो एक पर्टिकुलर यूनिट टाइम में, मान लो एक महीने में कितने हाथों से गुजरा, वो उसकी वेलोसिटी होती है। मान लो एक मंथ में मेरा सौ रुपया एक पर्टिकुलर यूनिट आपका मान लो दस हज़ार हाथों से निकल के निकली है, तो उसकी दस हज़ार क्या हो गई आपकी, दस हज़ार पर मंथ जो होगी उसकी यूनिट होगी, मतलब वेलोसिटी होगी। क्या होगी? वेलोसिटी यानी गति हो गई। तो मुद्रा भी आपकी गति करती है। तो number of times of a unit of money changes hands during the unit period. Unit period मतलब इकाई समय में, ठीक है, एक दिए गए इकाई समय में, महीना भी हो सकता है, तीन महीना यानी क्वार्टरली भी हो सकता है, और आपके पास क्या हो सकता है, वो आपका एक साल भी हो सकता है, है ना। तो उसे हम कहते हैं आपका व्हाट, आपका वेलोसिटी। तो पहला मोटिव समझ में आया आपके पास क्या था डिमांड में, आपका ट्रांजैक्टिव मोटिव। तो पहला काम तो ट्रांजैक्शन ही है, जो प्रिंसिपल मोटिव वही है। बोर तो नहीं हो रहा ना? बोर होना भी नहीं है, समझना है भाई, काम की चीज़ है, एग्जाम में आएगा, फ्री के क्वेश्चन है, वीडियो देखोगे काम में आपके लिए बेनिफिट ही होने वाला है। तो देखो फिर से बोल रहा हूँ, सब्सक्राइब कर लो, आपका खुद का चैनल है, मेहनत लग रही है, बच्चे बार बार मैसेज कर रहे थे टेलीग्राम पे भी, टेलीग्राम ग्रुप भी आप ज्वाइन कर लेना। तो मैंने बोला ठीक है, बच्चों का फटाफट सिलेबस करा देता हूँ, अपना सरदर्द भी खत्म करता हूँ, बच्चों का भी। मेहनत बहुत लगती है ये सब बनाने बनाने में, इस वजह से समझो, ठीक है। आगे बढ़ेंगे हम लोग स्पेकुलेटिव मोटिव। दूसरा जो उद्देश्य है, जो दूसरा मोटिव है, वो है आपके पास स्पेकुलेटिव मोटिव, ठीक है। पहला मोटिव समझ में आया ट्रांजैक्टिव, दूसरा कौन सा है स्पेकुलेटिव। अब क्या है स्पेकुलेटिव मोटिव में क्या होता है, जब भी आपके पास एक इंडिविजुअल होता है may hold her wealth in the form of landed property, bullion, bonds, money etcetera. कोई भी व्यक्ति, आप पहले समझना, जैसे मैं फॉर एग्जांपल मैं पैसे की फॉर्म में नहीं रखता, मैंने बहुत सारा अपने घर में गोल्ड रख दिया है, है ना, मैं जितना मेरा पैसा था उसके बदले गोल्ड ले आया। दूसरा मैं क्या लेके आ गया, मैं मैंने लैंड ले लिया फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। तीसरा मैंने क्या करा, मैंने कोई सामान खरीद लिया, बॉन्ड्स खरीद लिए किसी एक पर्टिकुलर, अ, जो बॉन्ड, अ, इशूअर है उससे। अब उसकी एक कंडीशन होती है, जैसे आपका बॉन्ड होता है तो बॉन्ड में क्या होता है, मान लो फॉर एग्जांपल दस साल के लिए किया तो टेन परसेंट पर एनम में मान लो मैंने एक लाख रुपए के बॉन्ड खरीदे। तो बॉन्ड में क्या होता है, आपके पास एक कंडीशन होती है, उसमें पहले ही रहता है कि हम लोग आपको तिमाही में पैसा देंगे या आपको किस में देंगे, आपका एनुअली देंगे। तो मैंने मान लीजिए मैंने एक लाख रुपए है और मुझे ten percent per annum, ten percent per annum मतलब दस हज़ार रुपये पर साल की एक दी हुई ऑलरेडी डिटरमाइंड कंडीशन है। तो मुझे दस हज़ार रुपये पर साल के तो बने रहेंगे, जिसे हम कहते हैं ब्याज, और बाकी जो मेरे एक लाख रुपये वो सेव रहेगा। तो मैंने बॉन्ड में इन्वेस्ट कर रखे हैं, ठीक है, या मैंने प्रॉपर्टी पे इन्वेस्ट कर रखा है, या मैंने आपका कोई गोल्ड खरीद लिया है, ठीक है, या कुछ भी है, बुलियन, पाउंड्स, मनी एक्सेट्रा, ठीक है, दूसरे विदेशी डॉलर खरीद लिए। या अब मैंने क्या करा, या मैंने प्रॉपर क्या करा, मनी होल्ड कर ली। तो ये वेल्थ मैंने होल्ड करी है in this forms, in this forms मैंने वेल्थ होल्ड कर रखी है, वो है ना, इन फॉर्म में भी कर रखी है, और कुछ मनी जैसे हर आदमी के घर में कैश रखा रहता है। अब ध्यान से समझना, ये स्पेकुलेटिव डिमांड में क्या होता है, speculative demand for money is inversely related to the rate of interest. अब स्पेकुलेशन, स्पेकुलेटिव डिमांड में क्या होता है, जितना ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा उतनी कम आपकी स्पेकुलेटिव डिमांड होगी मनी की। मैं आपको समझाता हूँ, जैसे अब समझते चलना अभी आराम आराम से, ठीक है। मान लो आपके पास इंटरेस्ट रेट है, ठीक है, ये इंटरेस्ट रेट का है वाई एक्सिस, और ये आपके पास है डिमांड के लिए। ये कौन सी है, डिमांड। अभी जो मैंने बताया डिमांड का पहला ट्रांजैक्टिव मोटिव था और दूसरा है आपका स्पेकुलेटिव, ये डिमांड है। तो देखो जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है ना आर, वो क्या होता है आपका डिमांड से इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। ध्यान समझिएगा, ये मतलब जो डिमांड होती है वो स्पेकुलेटिव ट्रांजैक्शन यानी कि स्पेकुलेटिव डिमांड में रेट ऑफ इंटरेस्ट से इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है। जितना ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा, जितना ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा उतनी ज़्यादा, उतनी कम जो है मनी की डिमांड होगी, और जितना कम रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा किसी भी चीज़ में उतनी ज़्यादा आप अपनी करेंसी होल्ड करोगे। साधारण फॉर्म में समझाता हूँ। मान लो आपको बैंक वाला आज ही State Bank of India, Reserve Bank of India के कहने पर, या कुछ इस तरह से हमारे देश में इकोनॉमिक कंडीशन बन जाए कि आपके पास जो बैंक्स हैं, State Bank of India, PNB है ना, जो भी बैंक है, एक्सिस, देना लेना, जो भी जितने बैंक होते हैं, ठीक है, हालांकि ये तो मर्ज हो गए, ज़्यादा परेशान नहीं होता बैंक जो है। अब वो कह रहे हैं कि आप क्या करो, अपना जो पैसा है हमारे पास जमा करो और हमको जो आपको 20% पर एनम का इंटरेस्ट रेट देंगे, 20% पर एनम का इंटरेस्ट रेट देंगे। आप क्या करोगे? मैं क्या करूंगा? मेरे मन में क्या होगा, लड्डू फूटेगा और मैं जाके बोलूंगा यार तुम 1 लाख रुपए, 2 लाख रुपए, 3 लाख रुपए, और मैंने बहुत सारा पैसा जहां से भी निकाल सकता था वो ला के तुम्हारे हाथ में दे रहा हूँ, उसे जमा कर लो, तुम जब 20% दे रहे हो तो आपके पास इंटरेस्ट रेट जो हाई हो रहा है तो मनी की डिमांड क्या हो जाएगी, आप लोग रखने के जो आप होल्ड कर रहे हो, होल्डिंग आपके हाथ में होल्डिंग, ठीक है, वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, आप अपने हाथ में होल्ड नहीं करोगे। इस तरीके से किसी पर्टिकुलर बॉन्ड में आपके आया आज की ताज़ा खबर, आज की ताज़ा खबर जैसे पहले दिखाते थे ना, अ, कौन सा था वो जो मुंबई जो है ना, क्या कहते थे कि स्टॉक मार्केट बुल है बुल, तो आपके पास स्टॉक मार्केट में अरे particular kind of company, Jaspal Bhatti ji जो हैं है ना, उनको अब है नहीं, बड़े अच्छा आपको पता है उन्होंने, आप देखना कभी उनकी कोई वीडियो है कि स्टॉक मार्केट में, तो देखना कि अगर आपके पास कोई पर्टिकुलर कंपनी जो है उन्होंने वीडियो में बताया हुआ कि क्या करते हैं, कंपनी खुद ही बनाते हैं और वो बड़ा बढ़िया कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं सीए का, तो कंपनी रजिस्टर करवाते हैं और उसके जो है क्या निकाल देते हैं, आपके पास इशू कर देते हैं, ठीक है, शेयर्स, और उसके बाद लोग क्या करते हैं वो रातों रात अपने ही खुद भी खरीदवा देते हैं लोगों से ना, और उसके बाद उसकी मार्केट में डिमांड बढ़ जाती है, हाई इंटरेस्ट रेट पहुंच जाता है, तो लोग क्या करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं। तो ऑब्वियस ही बात है लोग अपना पैसा लगा देंगे तो वापस थोड़ा ना मांगेंगे अगर आपका पैसा बढ़ता जा रहा है बढ़ता जा रहा है, ठीक है। इसी तरीके से आपके पास कोई पर्टिकुलर स्कीम हो सकती है, तभी तो लोग पैसा लगाते हैं चिट फंड फिट फंड में। तो आपका कहीं पे भी अगर पैसा बहुत तेज़ी से मल्टीप्लाई हो रहा है, जितना रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको मिलेगा उतनी कम आपकी डिमांड ऑफ मनी हो जाएगी। पर अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत कम चला जाता है, ठीक है, रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत कम चला जाता है, पॉइंट फाइव है ना, ये देखो, अगर ये रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत कम चला गया, आपको पता है आपको पॉइंट फाइव मतलब आपने सौ रुपये लगाए तो पचास पैसे एक साल बाद आपको मिलेंगे, तो आप क्यों बैंक में डालोगे या कहीं पे भी किसी स्कीम में क्यों डालोगे? तो आप क्या होगा, आपका जो डिमांड ऑफ मनी है वो बिल्कुल कम हो जाएगी। इसे हम कहते हैं लिक्विडिटी ट्रैप, इसे हम कहते हैं लिक्विडिटी ट्रैप। तो लिक्विडिटी ट्रैप क्या होता है, when the interest rate is very very low, इतना कम हो जाए कि लोग क्या है कि अपने पास ही सारा पैसा होल्ड करने लग जाए, मनी को होल्ड करने लग जाए, that is known as liquidity trap. मेरी बात समझ में आ रही है? तो जब भी आपके पास वेरी हाई इंटरेस्ट रेट होगा, है ना, तो आपके पास लोग क्या करेंगे, थोड़ा पैसा कम होल्ड करेंगे, ठीक है जी। इसको थोड़ा कम करते हैं, होपफुली बात समझ में आ रही होगी, ठीक है। अब देखो, अब देखो, तो आप कैसे समझ सकते हो, मैंने जो कहानियां सुनाई है, तो फॉर एग्जाम्पल देखो आपके पास क्या होता है, जब आपके पास इफ, ये सब मैंने बता दिया आपको, ठीक है। चलो, तो सिचुएशन क्या है, लिक्विडिटी ट्रैप, जब आपका इंटरेस्ट रेट बहुत कम हो जाता है तो आपके पास डिमांड ऑफ मनी क्या हो जाती है, डिमांड ऑफ मनी आपके देखो यहाँ पे क्या है, लिक्विडिटी ट्रैप है। अगर आपके पास रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत कम हो गया तो डिमांड ऑफ मनी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, ठीक है। तो that is known as liquidity trap. तो लिक्विडिटी ट्रैप के बारे में ये डेफिनेशन बता रहा है, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, the speculative demand function is infinitely elastic here. तो ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। आपके EPFO जैसे एग्जाम्स के लिए याद रखना, आपके पास क्या होता है लिक्विडिटी ट्रैप में, यानी कि जब इंटरेस्ट रेट बहुत कम हो जाए तो स्पेकुलेटिव, पहली कौन सी है, ट्रांजैक्टिव मोटिव ऑफ जो आपके पास डिमांड है, किस कारण से, मोटिव बताओ ना, क्यों चाहिए पैसा मुझे, पापा पैसा चाहिए, क्यों चाहिए पैसा भाई बता जल्दी। पहला तो ये हो सकता है पापा सामान लेना है, दूसरा क्या हो सकता है पापा मेरे को बैंक में पैसे जमा करना है, हज़ार रुपया स्कीम में लगाए हैं, आरडी कराई है, आपने कहा था हर महीने हज़ार रुपये की आरडी कराओ, पोस्ट ऑफिस में बढ़िया ब्याज मिलता है। अब मैंने क्या करा, जब मेरे को ब्याज दर वहाँ बहुत कम मिलेगी तो पोस्ट ऑफिस में तो मैं क्यों करूंगा खर्च, मैं अपनी जॉब पे होल्ड करूंगा। तो पहला स्पेकुलेटिव मोटिव आपको दूसरा समझ में आया, पहला ट्रांजैक्टिव मोटिव था, तो यहाँ पे क्या है आपके पास इनफाइनाइटली इलास्टिक हो जाएगी, ठीक है, यहाँ पे इस जगह पे। अब आपके बात करेंगे, ठीक है, ठीक है जी। जब आपके पास आर आ, क्या हो जाए, मैक्सिमम हो जाए, ठीक है, तो speculative demand for money is zero. तो ऑब्वियस सी बात है आपके पास डिमांड क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ध्यान समझना, ये आपके पास है डिमांड और ये आपके पास है रेट ऑफ इंटरेस्ट, तो आपको लगभग लगभग जीरो के आसपास पहुँच जाएगी डिमांड, ठीक है। ये होता है कंडीशन, तो याद रख लेना दोनों केस, ठीक है। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर आपका बहुत हाई होगा तो एवरीवन क्या करेगा, expect to fall in future and he is sure about the future capital gain. हर आदमी को फ्यूचर कैपिटल गेन के बारे में क्या होगा, पता होगा, तो वो क्या करेगा, हर आदमी कन्वर्ट करवा देगा speculative money balance into bonds. जो पूरी कहानी आपको मैंने समझाई, एनसीईआरटी बेस्ड है, अच्छे से बात समझना। डिमांड समझ में आ गया, डिमांड ऑफ मनी दोनों बता दिया, ट्रांजैक्टिव और स्पेकुलेटिव। अब आती है supply of money. Supply of money, money money के बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। आप बताएँगे किसके बात, सप्लाई। सप्लाई कौन करता है इंडिया में, ध्यान से समझना, एक गवर्नमेंट एजेंसी, उसका नाम क्या है, सबसे बड़ा bank, that is central bank of, वो तो नाम हमारे भारत में सेंट्रल बैंक है भी, हम्म, भारत का केंद्रीय बैंक हिंदी में बोल लो, कौन है, भारतीय रिजर्व बैंक, ठीक है, 1934 से बना था। तो इंडिया में जो currency notes are issued by the Reserve Bank of India, ध्यान समझना, RBI इशू करता है, पूरी कहानी समझना। Coins are issued by the government of India, सब एनसीईआरटी बेस्ड है, 100% एनसीईआरटी, इस वजह से अच्छे से समझते चलना। कॉइन कौन इशू करता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, भारत सरकार, अशोक स्तंभ, है ना जी। अब आते हैं अपार्ट फ्रॉम करेंसी नोट्स, एक रुपया नहीं करता भाई, एक रुपया फाइनेंस मिनिस्ट्री का होता है, एक रुपए का नोट भी फाइनेंस मिनिस्ट्री का होता है, फाइनेंस सेक्रेटरी के साइन होते हैं, बाकी सब में RBI गवर्नर के होते हैं, दिमाग से समझ लेना। अब ये पूरी कहानी बाद में समझाऊँगा थोड़ी देर बाद, ठीक है, समझते चलो। Apart from currency notes and coin, जिनके बारे में ऊपर बताया, द बैलेंस इन सेविंग्स और the current account deposit. Current account deposit पता है जो कंपनीज खोलती हैं करंट अकाउंट्स, सेविंग अकाउंट आपका खुद का पर्सनल होता है, that you open for yourself is known as saving account. तो saving account, current account is held by the public in commercial bank is also considered as money. तो तुमने घर में रखे हैं हजार रुपए और बैंक में रखे हैं एक लाख रुपए। इसी तरीके से आपके पड़ोसी ने रखे हैं पांच हजार रुपए घर में और दो लाख रुपए रखे हैं बैंक में। इस तरीके से पूरा गांव, पूरा शहर, पूरा राज्य और पूरा देश इस सिस्टम में जुड़ा हुआ है। तो जो बैंक में आपने पैसा रखा हुआ है प्लस जो कैश आपने जेब में होल्ड कर रखा है, दैट इज इन मनी, आपने इवन पेटीएम में भी होल्ड कर रखा है, वॉलेट, ठीक है, इज मनी, वो मनी का पार्ट बनेगा। सप्लाई की बात कर रहे हैं अभी हम। क्यों बनेगा? क्योंकि चेक्स जो होंगे इन अकाउंट्स में वो पैसा निकालने के लिए इस्तेमाल हो सकते हैं। समझ में आया?
ठीक है, इसी को हम लोग जो है डिमांड डिपॉजिट बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसे? डिमांड डिपॉजिट। मतलब डिमांड करा और आपने डिपॉजिट बना जो है उससे ले लिया, ठीक है, डिपॉजिट से डिमांड निकाल लिया with the help of cheque, तो that is known demand deposit. और इवन अब जो है आपके पास नया सिस्टम आया दैट इज एटीएम, है ना। तो आप वो क्या होगा सिस्टम, दैट इज ऑल जो मैंने आपको कहानी सुनाई है, आपके पास जो कैश आपके पास पड़ा है प्लस जो मनी इन सर्कुलेशन है प्लस जो आपके पास बैंक ने होल्ड कर रखी है, that is also counted as money. इसी के बारे में हमें पढ़ना है, इसकी सप्लाई के बारे में। अगली चीज़ जो होती है वो होती है फिक्स्ड डिपॉजिट। मैंने एक साल का फिक्स्ड डिपॉजिट कर रखा है, ठीक है, या दो साल का कर रखा है, तीन साल का कर रखा है, इसको हम लोग टाइम डिपॉजिट भी करते हैं, कहते हैं, ठीक है, ये भी ठीक है। अब बात आती है, देखो ध्यान समझना, परचेजिंग पावर। मेरी बात समझ में आ रही है, मनी में कौन आ रहे हैं, ठीक है, धीरे धीरे स्टेप पे चलते रहते हैं। अब देखो, <clears throat> अब करेंसी जो परचेजिंग पावर होती है ना उस नोट की, वो उस पर वैल्यू जो प्रिंट होगी वही होती है। The same is also true for coins. आपका पाँच रुपए का सिक्का है, उसमें कुछ लिखा गया है तो वो उससे आप सामान खरीद सकते हो। पाँच रुपए की कुल्फी खरीद लो, पाँच रुपए का सेंटर फ्रेश का या मिंट खरीद लो, कुछ भी खरीद लो। तो आप क्या कर रहे हो, आप कोई सामान पर्टिकुलर खरीद रहे हो, उसी वैल्यू का खरीद पाओगे जो उस पर प्रिंटेड होगा, जो उसमें मिंटेड होगा कॉइन में, और जो कॉइन आपके नोट में प्रिंटेड होगा उसी औकात का आप सामान खरीद सकते हो। तो जो करेंसी नोट्स और कॉइन्स होते हैं इनको बोलते हैं फिएट मनी। इसी वजह से इनको फिएट मनी बोलते हैं, इसी वजह से इन, इसको बोलते हैं आपका फिएट मनी। समझ में आया? एक फिक्स अमाउंट है। These are not like gold और सिल्वर कॉइन्स, ठीक है, इनकी इंट्रिंसिक वैल्यू नहीं होती जैसे कि आपके गोल्ड और सिल्वर कॉइन्स होते हैं, उसमें रुपया नहीं लिखा होता कि एक रुपया गोल्ड कॉइन है, नहीं, आपने गोल्ड कॉइन खरीदा, दस ग्राम खरीदा, अब उसकी क्या हो गई, वैल्यू बदलती जाएगी, तो वो इंट्रिंसिक वैल्यू होती है। इस वजह से आपके पास जो फिक्स करेंसी और फिक्स करेंसी के जो नोट्स और रुपीज़ हैं, मतलब कागज हैं, नोट्स हैं और सिक्के हैं, उनके वो क्या कहते हैं, आपका फिएट मनी कहते हैं। एग्जाम में कहीं पूछेगा याद रखना, फिएट मनी किसको कहते हैं, करेंसी और उसी को बोलते हैं। तो आपके पास ये जो होते हैं, जो आपके करेंसी नोट्स होते हैं और जो कॉइन्स होते हैं, इन्हें हम बोलते हैं लीगल टेंडर्स। क्या कहते हैं इन्हें? Legal tenders. डीमोनेटाइजिंग के समय आप लोगों ने सुना भी होगा, डीमोनेटाइजिंग के समय आप लोगों ने सुना भी होगा कि आपके पास इन्हें लीगल टेंडर से हटा दिया गया है पाँच सौ और हज़ार रुपए के पुराने नोटों को, मतलब अब वो लीगल टेंडर से बाहर है। लीगल टेंडर कहते हैं इन्हीं करेंसी नोट्स को। क्यों कहते हैं? Because they can not be refused by any citizen of the country for settlement of any kind of transaction. इसी वजह से मनी है। और ये बाय लॉ आप अबाइडेड हो कि आपको अगर कोई पैसा दे रहा है दस रुपए का तो कोई मना नहीं कर सकता। It is a criminal offence, it is offence, sorry financial offence है, इट इज एन ऑफेंस, ठीक है। तो चेक्स ड्रॉन ऑन सेविंग्स और current account deposit however can be refused by anyone as a mode of payment.
मेरी बात समझ में आई? आपने मुझे चेक दिया, मैंने लेने से मना कर दिया, कैन बी रिफ्यूज्ड, बट आप कॉइन्स और रुपीस को रिफ्यूज नहीं कर सकते। इसी वजह से आपके जो कॉइन्स हैं और जो नोट्स हैं, है ना, जो प्रिंटेड नोट्स हैं और जो कॉइन्स हैं, उनको बोलते हैं लीगल टेंडर। पूरी वीडियो देखना, सब्सक्राइब जरूर कर लेना, फिर बीच में बोल रहा हूँ। Now come to the point. Hence जो आपके डिमांड डिपॉजिट्स होते हैं, टाइम डिपॉजिट समझ में आया, जैसे आपके पास क्या होता है एफडी, और डिमांड डिपॉजिट समझ में आया, जिसे आप कागज का चेक लेके गए और जमा करा बैंक में, उसके बदले पैसे मिला, तो पर वो आपके पास डिमांड डिपॉजिट जो है वो आपके पास लीगल टेंडर नहीं है। मेरी बात समझ में आ रही होगी, पर कॉइन्स हैं। तो लीगल डेफिनेशंस जो हैं आपके पास, अब बात करते हैं लीगल डेफिनेशंस की फॉर्म में, जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आपको मनी की वेरियस डेफिनेशंस बताता है। मनी के मैंने वेरियस फॉर्म्स बताए, अब उनको अलग-अलग क्लासीफाई करते हैं। तो आपके पास नैरो और ब्रॉड मनी की डेफिनेशन मैं आपको बताता हूं। देखो, मनी सप्लाई मनी डिमांड की तरह ही जो होती है वो क्या होती है, स्टॉक वेरिएबल होती है, ठीक है। और total stock of money in circulation, कितना नोट अभी आपका चर्चा मतलब पूरी भारत में चल रहा है in the form of liquidity, ठीक है, among the public at a particular point of time. अभी का समझ लीजिए आज जितनी तारीख है उस समय पर कितना आपके पास सर्कुलेशन में है, is called as money supply. तो मनी सप्लाई जो मैंने टॉपिक जो स्टार्ट किया था, मनी डिमांड बताया था, मनी सप्लाई में मनी सप्लाई का मतलब क्या होता है, द, द आपके पास पर्टिकुलर टाइम पीरियड में the total stock of money in circulation, इस समय पे कितनी मनी सर्कुलेशन में है, that is known as what, money supply, particular unit of time में। तो RBI जो है वो उसका पब्लिश करती है figures for four alternative measures of money supply. तो चार अलग अलग तरीके के मनी मेजर सप्लाई के मेजर को RBI, reserve bank of India मैंने बताया था जो वो आपका करती है, उसको हम लोग बोलते हैं M one, M two, M three और M four. They are defined as follows. ये सब NCERT का है, इस वजह से अच्छे से समझ लो। अब देखो एम वन क्या होता है, एम वन होता है सी यू प्लस डी डी, ठीक है जी, सी यू प्लस डी डी। अब ये क्या है, देखो आपके पास एम वन जो होगा वो आपके पास होगा C U, that is currency plus coins, जो अभी बताया था, और डी डी का मतलब क्या होता है, डिमांड डिपॉजिट्स, जैसे कि cheques held by the, held by the commercial banks. That is आपके पास एम वन क्या हो गया आपका करेंसी और प्लस डिमांड डिपॉजिट, ये आपका हाईली लिक्विड होगा, है ना। दूसरा होता है M, M one, M one क्या, सॉरी एम टू, एम टू क्या होगा, ये एम वन की यूनिट पूरी पकड़ लो, सी यू प्लस डी डी और प्लस सेविंग्स, जो आपने सेविंग्स करी हुई है, सेविंग डिपॉजिट जो आपने कर रखी है विद पोस्ट ऑफिस, ठीक है, या सेविंग बैंक जो आपके पेमेंट सेविंग बैंक्स होते हैं, छोटे छोटे सेविंग बैंक्स जो होते हैं, वहाँ आपने जो कर रखा है that is known as M two. तो एम टू क्या हो गया, एम वन मतलब करेंसी प्लस डिमांड डिपॉजिट जो चेक वाला है, और प्लस जो सेविंग्स हैं, सेविंग डिपॉजिट जो है आपकी, ठीक है, with post office savings bank account, ठीक है, तो सेविंग, अ, बैंक अकाउंट्स, तो उसको हम बोलते हैं आपके पास एम टू। एम थ्री क्या होगा, एम वन जो बताया था करेंसी वाला, plus net time deposits of commercial banks, that is total FD जो आपका पूरा, आ, सारे कमर्शियल बैंक जो होल्ड कर रहे हैं इंडिया में, गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों, ठीक है, इवन कॉपरेटिव्स, वो आपके पास जो है वो आपके पास टोटल नेट टाइम डिपॉजिट जो फिक्स डिपॉजिट के फॉर्म में जो उन्होंने होल्ड कर रखा है, एम वन प्लस आपका total net time deposit is known as M three. M four क्या होता है, एम थ्री वाले में M one plus net time deposit plus total deposit with post office saving organisations excluding navy national saving certificate. ये कौन इशू कर रहा है रूल्स, RBI इशू कर रहा है, इस वजह से इसको आप छेड़छाड़ नहीं कर सकते हैं। तो एम वन के बारे में फिर से हम स्टार्ट करते हैं। एम वन क्या होता है, टोटल आपकी जो currency plus demand deposit cheque वाला, उसको कहेंगे एम वन। एम टू क्या होता है, एम वन में प्लस सेविंग वाला जो है with post office saving bank accounts is known as M two. M three में क्या होगा, एम वन में आप नेट डिमांड डिपॉजिट्स जो है, टाइम डिपॉजिट जो है, सॉरी टाइम डिपॉजिट, फिक्स डिपॉजिट आप लोग बोलते हो ना, फिक्स डिपॉजिट करा लिया एक साल का, दो साल का। एम फोर क्या होता है, M three plus total deposit with post office saving organisations, ठीक है, excluding national saving certificates is known as M four. M one, M two, M three, M four, चार टाइप के आप लोग इस तरीके से करते हैं। होपफुली आपको बात समझ में आ रही होगी। पूरा NCERT का है, फिर से बोल रहा हूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लो यहाँ तक पहुंच गए हो तो। एम वन, एम टू को हम लोग नैरो मनी बोलते हैं, एम थ्री, एम फोर को हम ब्रॉड मनी बोलते हैं। एग्जाम में पूछा गया है, इस वजह से बता रहा हूँ, एग्जाम में ये सवाल पूछा गया है। M one, M two are known as, uh, narrow money, M one, M three, M four are known as आपके पास व्हाट, ब्रॉड मनी। अब these graduations are in decreasing order of liquidity. मैंने शुरुआत में जैसे बताया था, एम वन हाईली लिक्विड है, M one is the most liquid and easiest for transactions. आप गए बैंक में जाके अपना, आपके करेंसी है तो, तो कोई दिक्कत नहीं है, सामान लेने गए खरीद लिया, ठीक है, या आपने अगर चेक लगाया अगले दिन और चेक का पैसा आपने निकाल लिया, तो आपका क्या हो गया, एम वन वो आपकी चीज़ हो गई। एम टू जो होगी वो उससे कम होगी लिक्विड, एम थ्री सबसे कम, M four is the least liquid, liquid मतलब that can be easily converted into currency, ठीक है। M three is the most commonly used, uh, measure of the money supply. तो मनी सप्लाई में आपको चारों यूनिट निकाल के दे देगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, पूरा लिफाफा निकाल के दे देगा कि एम वन में इतने सिस्टम है, एम वन में इतनी करेंसी है, एम टू में इतनी है, एम थ्री में इतनी है, एम फोर में इतनी है। तो सबसे ज्यादा जो स्टैंडर्डाइज तरीका जो माना गया है that is what, that is M three. M three is the most standard method. Hopefully बात समझ में आ रही होगी। Now come to the Next slide. इसी वजह से आपके पास it is also known as the aggregate monetary resources. याद रख लेना, एग्रीगेट मॉनेटरी रिसोर्सेज भी बोला जाता है इसे, इसी वजह से एग्रीगेट मॉनेटरी रिसोर्सेज याद रखिएगा। इसको हटा के बता देता हूं, aggregate monetary resources. Now next, अब आता है अगला point, money creation by banking system. Money creation by banking system. Bore नहीं होना, पूरा वीडियो देखना है, सब्सक्राइब करना है, Telegram group जरूर ज्वाइन करना है, अपने दोस्तों को जो है आप वीडियो भेजो। एक में पूरा चैप्टर कंप्लीट हो रहा है, इस वजह से पूरा देख के जाओ प्यारे बच्चों, बोर हुए बिना, शानदार तरीके से पढ़ो, आराम से पढ़ो, धीरे धीरे पढ़ो, ठीक है। अब M1 क्या बताया था मैंने, CU करेंसी और plus demand deposit as the money supply in the economy का मेजर। अब हम निकालते हैं करंट डिपॉजिट रेशो। एक वर्ड होता है करंट डिपॉजिट रेशो, ये पता होना चाहिए। Current deposit ratio, current deposit ratio is also known as CDR. It is a ratio of CU upon DD. तो जितनी करेंसी और जितना आपका डिमांड डिपॉजिट, यानी कि चेक, चेक कहते हैं डिमांड डिपॉजिट, ठीक है, CU plus DD, CU plus DD, ठीक है, ठीक है, ये आपका CU plus DD का जो रेशो है, it is known as, it is known as what, it is known as आपके पास CDR। इसी को अपन लोग CDR बोलते हैं। अगला होता है reserve deposit ratio, reserve deposit ratio, ठीक है। रिजर्व डिपॉजिट रेशो क्या होता है, बैंक क्या करता है, होल्ड करता है part of the money people keep in their bank deposit as reserve money and loan out the rest of various investment projects, ठीक है। Reserve money consist of two things. जो रिजर्व मनी है उसमें दो चीजें होती हैं। पहली होती है vault cash in banks and deposits of commercial banks with RBI। तो बैंक जो होता है इसी रिजर्व को करता है क्या करने के लिए, to meet the demand of cash by the account holders. For example मैं हूं और मेरे को कैश के रिक्वायरमेंट है, बैंक में क्या जाके ले लिया, तो दिक्कत कब होती है अगर सारे के सारे ही बैंक में पैसा लेने पहुंच जाए। तो रिजर्व डिपॉजिट रेशो क्या होता है, बैंक क्या करता है, लोगों की मनी का पार्ट जो होता है वो क्या करता है, रिजर्व मनी के फॉर्म में स्टोर करके रखता है, ठीक है। और बाकी जो होता है वो क्या करता है, लोन की फॉर्म में इन्वेस्ट कर देता है। पर वो तभी हो पाता है अगर उसके पास एक लाख रुपए, फॉर एग्जाम्पल एक, एक बैंक का बहुत छोटा हिस्सा मान लो, एक बैंक मान लो, उसे एक लाख मान लो यूनिट, उसने अगर चालीस हजार रुपये तो सर्कुलेट करने के लिए इस्तेमाल कर लिया, लोग ले जा रहे हैं उससे, मान के चल रहा है कि चालीस हजार लोग मार्केट पे लेके घूमेंगे उसका पैसा, बाकी साठ हजार रुपये जो बचेगा ना वो आपका क्या करेगा, वो किसकी फॉर्म में बांट देगा, लोनिंग की फॉर्म में बांट देगा, लोन्स की फॉर्म में बांट देगा। उसमें जो ब्याज कमाएगा दैट इज, है ना, और जितना उसका ब्याज वो लोगों को देगा, जो डिफरेंस आएगा, फॉर एग्जांपल लोगों को वो जब ब्याज दे रहा है तो पाँच परसेंट दे रहा है, पर लोन में वो छः परसेंट ले रहा है, जो एक परसेंट है ना वही उसकी कमाई है। किसकी? बैंक की। कहाँ से? इस साठ हजार में से। ये चालीस हजार तो लोग ले जा रहे हैं। दिक्कत क्या होती है सिस्टम की, सप्लाई सिस्टम की, जब आपके पास सारे के सारे बैंक में पहुंचे, मेरा पैसा दे, मेरा पैसा दे, निकालो सारा पैसा, सारे के सारे लोग आप पूरे देश के पहुंच जाएंगे, तब दिक्कत होगी, तब आपका डिसिस्ट, आपके पास जो है डिस्टेबलाइज हो जाएगा सिस्टम। पर आपके पास क्या हो रहा है, आप लोगों को पता है आपने सारा पैसा क्या कर रखा है, आप सारा पैसा तो निकाल के बैठोगे नहीं घर में, तो आपने कुछ पैसा या ज़्यादातर पैसा बैंक में डाला हुआ है, बाकी पैसा आपने अपने पास रखा हुआ है। तो उसने क्या करा, फॉर्मूलों की मदद से एक स्टैटिस्टिकल, एक पूरा एक फार्मूला होता है, हम लोग इतने लेवल पे नहीं बैठे हुए हैं, इस इंडिविजुअल लेवल पे सिंपल ग्यारह बारह लेवल की मैथ्स वो इकोनॉमी पढ़ रहे हैं ताकि आपको कॉम्पिटेटिव एग्जाम निकालें, है ना जी। आप लोगों को उसकी हेल्प के लिए वीडियो बन रही है। तो आपके पास पूरी स्टैटिस्टिकल टीम होती है, पूरा आपके पास एक ब्यूरोक्रेटिक चेन होती है, वो आपका डिफाइन करती है कि कितना आपका सप्लाई है और कितना आपके पास, अ, सर्वे है, कितना डिमांड हो सकती है, ठीक है। स्टैटिस्टिक्स, मैथ्स वगैरह को इस्तेमाल करके कितनी आप लोग जो है पैसा रखेंगे, कितना बैंक के पास छोड़ेंगे। तो उसका जो हिसाब किताब बनता है रिजर्व मनी का, उसी से जो है बैंक अपना बिजनेस चलाता है। और उसी हिस्से में से जो ट्रांजैक्शन होती है, ज-, जनता जो लोन लेती है वो लेती है छः परसेंट में, और जो बैंक ब्याज देता है उसको सेविंग में, ठीक है, वो पाँच परसेंट पे। तो छः परसेंट और पाँच परसेंट का डिफरेंस है, वन परसेंट वो बैंक की कमाई होती है। तो रिजर्व डिपॉजिट रेशियो आरडीआर जो होता है, it is a proportion of total deposit commercial bank keep at reserve. तो उस पूरे सिस्टम का, इस पूरे का सिस्टम का, मान लो आपका कुछ चालीस हजार रिजर्व में रखा गया, तो दैट इज नोन एज आपका what, that is known as आपके पास रिजर्व रेशियो, ठीक है, या आपके पास रिजर्व डिपॉजिट रेशियो भी कह सकते हैं, आरडीआर भी कह सकते हैं, ठीक है। चलो जी, आप देखो ध्यान से समझना, ये मैंने आपको बताया कि जितना आपके पास डिफरेंस होता है, जितने में आपको लोन देता है और जितने में आपको इंटरेस्ट रेट है, इंटरेस्ट और लोन, तो लोन और इंटरेस्ट का जो डिफरेंस होता है ना, लोन छः परसेंट पे है दस लोगों को और लो-, कुछ को इंटरेस्ट दे रहा है पाँच परसेंट पे, तो जो अंतर होता है यही इसकी कमाई का मुख्य साधन होता है, ठीक है, यही इसके मुख्य साधन कमाई का है। तो difference between the rates is called spread, इसी को हम लोग बोलते हैं स्प्रेड, इसी को आप लोग स्प्रेड बोलते हो। क्या बोलते हो? स्प्रेड। क्या बोलते हो इसे? याद रखना, ये जो डिफरेंस लिख रहा हूं ना बिल्कुल देहाती भाषा में, इसे आपको लिखना है स्प्रेड, लेमन भाषा में नहीं, ढंग से समझना है। It is the profit that is appropriated by the banks. Clear?
तो आपके पास अगली होती है हाई पावर्ड मनी, एक वर्ड है high powered money. The total liability of the monetary authority of the country is called as the monetary base और हाई पावर्ड मनी। तो टोटल जिम्मेदारी जो आपके रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की देश में है उसे हम बोलते हैं आपके पास हाई पावर्ड मनी या मॉनेटरी बेस। लायबिलिटी, जितनी लायबिलिटी है, आपका जो पैसा है ना, 10 लाख रुपए मेरा कुछ होगा, आपका कुछ होगा, किसी और का कुछ होगा, किसी और का कुछ होगा, टोटल जो है वो आपके पास, आपको मन में भरोसा कि मेरा पैसा है, कहाँ पे है, जाके बैंकिंग सिस्टम में है। बैंकिंग सिस्टम किसके भरोसे पे है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के। अथॉरिटी कौन है? Reserve bank of India. तो ultimate authority reserve bank of India, उसके नीचे बैंक्स, उसके नीचे आप लोग, ये आप लोग। तो जो मनी का सिस्टम होता है ना, इस मनी के सिस्टम में आपके पास जो टोटल लायबिलिटी है, जो जिम्मेदारी है, मानो सारे पहुँच गए, आप सारे पैसे लेके सारे पहुँच गए, पूरे देश के लोग पहुँच गए, तो वो क्या है, उसकी बैंक की, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की लायबिलिटी है। तो टोटल लायबिलिटी, भले आप लोग नहीं पहुँचते हो, उसके लिए मैंने बताया स्टैटिस्टिकल मॉडल्स बने रहते हैं, ठीक है। तो आपके पास जैसे पॉइंट टू आर डी आर है, पॉइंट टू आर डी आर का मतलब क्या है, 20% उसे रखना पड़ेगा, ठीक है। मतलब अगर 100 रुपये बैंक्स के पास है तो सिर्फ 80 का बिजनेस करेगी, 20 अलग रख लेगी। तो आपके पास जो, क्या बताया मैंने आपको, क्या बताया अभी, कि जो बैंकिंग सिस्टम में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है उसकी वो लायबिलिटी है। तो टोटल लायबिलिटी जो मैक्सिमम पॉसिबल लायबिलिटी होती है उसी को हम लोग बोलते हैं हाई पावर्ड मनी, ठीक है। Now ready to explain the mechanism of money creation by the monetary authority, that is reserve bank of India. अब हम बात करेंगे क्रिएशन की। किसकी बात करेंगे? मनी क्रिएशन की। सप्लाई की बात कर ली, डिमांड की बात कर ली, है ना। अब हम करते हैं किसकी, आपका क्रिएशन की। कौन है? Reserve bank of India is the whole sole authority. Now suppose RBI wishes to increase the money supply. अब RBI क्या करना चाहता है, मान लो मनी सप्लाई को बढ़ाना चाहता है। Reserve bank of India want to increase the supply of the money, ठीक है, एक सेकेंड ना, ठीक है, एक second. Suppose RBI want to increase the supply of money, ठीक है। अब ये ऐसे थोड़ी ना है कि मर्जी से जाके आज 10 लाख रुपए के नोट प्रिंट कर देंगे या 1000 करोड़ के नोट प्रिंट कर देंगे, ऐसा हवा हवाई बातें नहीं होती हैं। वो क्या करेगा, इंजेक्ट करना पड़ेगा additional high powered money into the economy in the following way. किस तरीके से करेगा, पूरा एनसीईआरटी बेस्ड है, अच्छे से समझते चलो। देखो RBI करेगा कुछ असेट परचेज करेगा। क्या करेगा, असेट परचेज करेगा। फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट बॉन्ड्स करेगा या गोल्ड करेगा। मान लो एच रुपए के हैं, ठीक है, एच रुपए के हैं फ्रॉम द मार्केट।
मार्केट से एच रुपए के कुछ गवर्नमेंट सिक्योरिटी वगैरह वो परचेज कर लेगा। अब it will issue a cheque of rupees H on itself, ठीक है, to the seller of the bond. उस बॉन्ड को बेचने वाले को दे देगा पैसे और उसके बदले, ठीक है, कितने रुपए का, एच रुपए का, है ना, एच रुपए, एच रुपए है, एच रुपए अपनी मनी में आपने, आपने उसने क्या करना है, एच रुपए क्या करा उसने, गोल्ड या बॉन्ड खरीद लिए। उसके बाद क्या करा, इसके लिए ऑब्वियस सी बात है कुछ खरीदेगा तो उसके बदले कुछ देना पड़ेगा, तो क्या इशू करा, चेक इशू करा। मान लो चेक इशू करा, अब चेक इशू करा, बोला ये ले एच रुपए का, उसके बदले मुझे सोना दे दे, दो किलो, दो किलो सोना ले लिया और एच रुपए का चेक दे दिया। अब क्या होगा, फॉर एग्जाम्पल आपके पास जो सी डी आर है और आर डी आर जो अभी समझाया था वो आपका वन है और पॉइंट टू है। सी डी आर आपको पता ही है, करेंसी यूनिट और डिमांड, ठीक है, जो आपका चेक वगैरह है इसका रेशो होता है आपका सी डी आर। आर डी आर पता है टोटल रिजर्व डिपॉजिट जो होता है, ठीक है, आपका सौ रुपये अगर बैंक में पड़ा हुआ है तो उसका कितना हिस्सा आप खर्च कर सकते हो, दैट इज नोन एज, कितना हिस्सा खर्च नहीं कर सकते, that is known as reserve deposit ratio या R D R. R D R point two है, पॉइंट टू मतलब एक रेशो है, एक फिक्स है, ठीक है, respectively. Now the seller encashes the cheque. अब वो जो सेलर है जिसने वो बॉन्ड खरीदा है, बेचा है, मतलब RBI को, RBI ने जिससे खरीदा है या सोना जिससे खरीदा है, वो क्या करेगा, वो चेक लगाएगा, ठीक है, कहाँ पर, जो उसका बैंक होगा, मान लो बैंक ए है, RBI का चेक लेकर बैंक ए पे गया, ठीक है जी। अब वो क्या करेगा, एच बाई टू जो है, एच बाई टू अपने अकाउंट में रखेगा और बाकी जो एच बाई टू है वो कैश ले जा लेगा, ये एच बाई टू है, ठीक है। मतलब आपके पास RBI ने करा, RBI ने कुछ गोल्ड खरीदा, क्या खरीदा, गोल्ड। गोल्ड कितने का है, या बॉन्ड खरीदे, बॉन्ड भी खरीद सकता है गवर्नमेंट से या कहीं से। अब एच रुपए का खरीदा, उसके बदले क्या इशू करा, चेक इशू करेगा, किसको, पर्टिकुलर मिस्टर एक्स को, जहाँ से खरीदा है ना, जिसके बॉन्ड खरीदे उसको पैसे देने पड़ेंगे। अब उस चेक को वो क्या करेगा, भुनाएगा, पैसे पे कन्वर्ट करेगा, एच बाई टू और एच बाई टू, ठीक है। तो एच बाई टू वो क्या कर लेगा, एनकैश कर लेगा, उसे आपका लिक्विड बना लेगा और एच बाई टू छोड़ देगा। एच बाई टू क्या कर देगा, छोड़ देगा बैंक के पास, है ना। तो आपके पास क्या हो गया, अब आपके पास क्या हो गया, ये जो आपका पब्लिक का जो आपके पास currency hold by the public दस गोज बाय एच बाई टू, क्योंकि जो वो बंदा है वो भी करेंसी मार्केट में लेके गया तो एच बाई टू हो गया। और बैंक की जो लायबिलिटी है, क्योंकि वो तो अब जो बैंक में पैसा पड़ा रहेगा वो क्या हो गया, एच बाई टू लायबिलिटी तो होगी, जो उसका चेक है, जो करेंसी इन सर्कुलेशन हो गया, एच बाई टू बढ़ गया। मेरी बात समझ पा रहे हो, एच बाई टू कैश हो गया, और एच बाई टू बैंक के पास रखा गया है, बैंक के पास रखा गया है, बैंक ए के पास, उसके अंदर डब्बे के अंदर कंप्यूटर पे चढ़ गया, टक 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 टक, मोबाइल में बात करते करते कंप्यूटर पे चढ़ चुका है। एच बाई टू कैश उसने, उस बंदे ने क्या करा, भुना लिया बैंक से। अब वो जो एच बाई टू कैश है वो लेके घूमेगा तो क्या होगा, वो क-, जनता का पार्ट बन जाएगा, भीड़ में कहीं खो जाएगा और वो भीड़ में एच बाई टू पैसे बढ़ जाएँगे, उससे वो साबुन, कंघी, तेल, दिस दैट खरीदेगा और बांट देगा उस पैसे को एच बाई टू को। बाकी जो एच बाई टू का बैंक में पड़ा हुआ है, वो जो एच बाई टू है वो बैंक की क्या बन गई, लायबिलिटी हो गई। तो एच बाई टू उसकी लायबिलिटी अप हो गई, लायबिलिटी मतलब जिम्मेदारी है ना, बैंक की जिम्मेदारी बढ़ गई क्योंकि वो चेक के बदले कल के बोले नहीं मेरे जो एच बाई टू रुपया कल जमा किए थे चेक के फॉर्म में वो हमें वापस करो। तो because of this increment in deposits है ना, but its asset also goes up by the same amount through the position of this cheque. परंतु इस चेक की पोजीशन की वजह से भली लायबिलिटी बढ़ गई तो उसकी क्या बढ़ गई, पोजीशन भी बढ़ गई। ठीक है, मेरी बात समझ में आ रही है? और अब जो बैंक है वो किसके लिए जिम्मेदार हो गया, बंदा बैंक के लिए, बैंक किसके लिए, RBI के लिए। बंदा आया, बंदे ने बोला मेरे एच बाई टू वापस कर, उसने बोला RBI से मांग के देता हूं। तो इसकी भले ही लायबिलिटी बढ़ चुकी है बैंक की उस व्यक्ति के लिए, पर उसका एसेट यानी कि उसकी कीमत भी बढ़ गई है, उसकी होल्डिंग भी बढ़ गई। कैसे बढ़ गई? क्योंकि यही एच बाई टू जो है RBI से मांग सकता है। अब फॉर एग्जांपल बहुत अच्छी सिचुएशन हुई, इस बंदे ने अपने पैसे वापस नहीं मांगे, बट ये बैंक तो हमेशा मांग सकता है ना RBI से एच बाई टू। मेरी बात समझ पा रहे हो? इसी वजह से चेन वाली बड़ी सही होती है। तो द लायबिलिटी ऑफ RBI जो होगी वो एच अमाउंट बढ़ जाएगी, ऑब्वियस सी बात है बढ़ गई। ठीक है, total sum H by two जो कैश गया, एच बाई टू जो चेक वाला है। तो total of the claims of bank A and the client the seller worth H by two H and H by two respectively. Thus by definition high powered money is increases by H. तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की जो टोटल लायबिलिटी है अल्टीमेटली एच बढ़ चुकी है। तो इस पूरा साइकिल में वहीं पहुँच गए जहाँ से स्टार्ट हुए थे, RBI से स्टार्ट होके RBI ने बॉन्ड खरीदे है ना, और उसके बदले पैसा दिया, वो घूम के RBI के ऊपर जिम्मेदारी बढ़ गई। इस तरीके से मनी सर्कुलेशन बढ़ता है और यही प्रोसेस बार-बार इनफाइनाइटली चलती रहती है किसी भी देश की इकोनॉमी में। ठीक है, ये है प्रोसेस, यहाँ पे एंड नहीं होती। NCERT का पॉइंट अच्छे समझना, ठीक है। और ये पूरा आपके पास आरडीआर सीडीआर के फॉर्म से ये आपका इनफाइनाइट तक चलती रहती है। इस तरीके से आपके पास जीपी की फॉर्म में, अब मैं इसको मैथमेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं समझाऊंगा, फ़ायदा नहीं है, एग्जाम में पूछने वाला भी नहीं है। जो एग्जाम में पूछने वाली चीज़ें मैंने बता दी, ठीक है। तो ये जो होता है ये राउंड इफेक्ट्स होते हैं, समझ में आया? और ये कन्वर्जन प्रोसेस होती है, ठीक है जी। आपके पास बार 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 अगर ये चीज़ चलती रहती है ना, सेम पैसा बार बार घूमेगा तो उसका जो इफेक्ट होता है ना इंक्रीज करने का, वो कम करता रहता है। थोड़ा समझा देता हूँ। पहली बारी में एच बाई टू, दूसरी बारी में आपके पास देखो जो आपके पास क्या होगा, जो मनी सप्लाई पे बात करते हैं, पहली बारी में एच होगा, दूसरी बारी में point four, point eight by two, फिर ये है ना, ये क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा, क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा, point one six, point four, पहले वन था, फिर पॉइंट फोर हुआ, फिर पॉइंट वन सिक्स हुआ, ये और कम हो जाएगा। तो कहने का मतलब है कि आपके पास ये बाद में क्या होता है, उसका इम्पैक्ट इतना दिखता नहीं है, पहली दूसरी तीसरी बारी में ज़्यादा दिखता है। तो आपके पास इनफाइनाइटली चलता है और ये इनफाइनाइट प्रोसेस होती है, वही सेम पैसा एच वाला वो घूमता जाएगा, घूमता जाएगा, घूमता जाएगा और इकोनॉमी में इस तरीके से होता है। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया क्या करेगा, इस तरीके से मनी आपका क्या करेगा, आपका बॉडी में उसमें पूरे सिस्टम में क्या करेगा, इन्फ्यूज़ करेगा। मेरी बात आपको समझ में आ रही होगी, ठीक है। तो अगर हमें टोटल इंपैक्ट निकालना है तो हम क्या करेंगे, इनफाइनाइट सीरीज जो निकलेगी उसे जोड़ेंगे। मैथमेटिकल में आपको नहीं बता रहा, कोई फायदा नहीं है। फाइव एच बाई थ्री पूरा इंपैक्ट आएगा। अगर आपने एच रुपया इन्फ्यूज़ किया ना तो उसका जो पूरा इफेक्ट माना जाता है मैथमेटिकली वो फाइव एच बाई थ्री होता है। मतलब अगर आप H R B I H रुपया अगर इन्फ्यूज़ कर रहा है किसी सिस्टम में तो उसका जो इम्पैक्ट आएगा वो फाइव एच बाई थ्री आता है। मतलब कितना होगा लगभग, थ्री वन जा थ्री, ट्वेंटी थ्री सिक्स जा eighteen, one point six seven H impact आता है। समझ में आया? तो ये आपका इंक्रीमेंट होता है, ठीक है जी। एच भेजोगे तो आपके पास one point six seven by one point six seven H होगा। तो ऑब्वियसली बात है इसकी वैल्यू क्या होती है, वन से बड़ी होती है। तो ये बात याद रखने की है। तो टोटल इंपैक्ट वन से ज़्यादा होता है। अगर एच इन्फ्यूज़ करोगे तो क्वेश्चन पूछा कि जो उसका इंपैक्ट होगा एच वन से ज़्यादा, मतलब एच से ज़्यादा होगा, एच से कम होगा, एच होगा। तो याद रखना अगर एच रुपया इन्फ्यूज़ करेगा आरबीआई तो उसका जो फाइनल इंपैक्ट होगा वो एच से ज़्यादा होगा। तो बच्चों ये आपकी पूरी कहानी थी मनी सप्लाई वगैरह की। इसके बारे में बाकी मैथमेटिकल हम लोग परेशान नहीं होते, छोड़ो, ठीक है, इसके बारे में हमें ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है। बाकी हम लोग ओपन मार्केट ऑपरेशंस वगैरह है और बैंकिंग के जो रोल है आरबीआई का स्पेसिफिक वो अलग वीडियो में करेंगे जब इंडियन इकोनॉमी पढ़ाऊंगा। अभी तो मैं सिर्फ मैक्रो इकोनॉमिक्स पढ़ा रहा हूँ, फटाफट खत्म करते हैं, एक वीडियो में थर्ड चैप्टर पूरा हो गया। चैनल को फिर से बोल रहा हूँ सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को शेयर कर देना। और दैट्स ऑल फॉर टुडे। जय हिंद, जय भारत।